I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
सो हे गाइस, आज के ये वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि आप लोग का पॉकेट फ्रेंडली प्राइस में कौन सा ऐसा फिश आ सकता है जो कि भाई लॉन्ग लाइफ तक जी आप लोग का पैसा भी मतलब ज़्यादा खर्च ना हो और लॉन्ग लाइफ तक जिए, देखने में भी सुंदर हो। आज बताऊंगा इस वीडियो में डिटेल्स में उन लोग का टैंक मेट्स, उन लोग का फूड, सब कुछ बताऊंगा डिटेल्स में। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। तो वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर भी नहीं होता है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस आज मैं बेसिकली टॉप टेन लिस्ट बताऊंगा और टॉप टेन लिस्ट में नंबर टेन में जो रहेगा वही सिर्फ थोड़ा कॉस्टली है, not at all very much costly, ज़्यादा कॉस्टली नहीं बताऊंगा, थोड़ा कॉस्टली है। और गाइस आज का वीडियो में मैं मॉन्स्टर फिश को मेंशन नहीं करने वाला जो फेमस मॉन्स्टर है, क्योंकि गाइस उस सब का प्राइस बहुत ही हाई होता है, फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड अबव चला जाता है, इसलिए वो सब मेंशन नहीं करूंगा। आ, मतलब सौ रुपये से नीचे ही मैं कोशिश करूंगा बोलने में, पर लास्ट में जो है वो थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर वन में जो है बहुत ही फेमस pleco. Pleco गाइस आप लोग को पता है कोलकाता में लगभग छः सात रुपया में मिल जाता है और हम लोग के इधर दस से पंद्रह रुपया में मिल जाता है। एल्बिनो थोड़ा ज़्यादा रहता है, पाँच दस रुपया ज़्यादा रहता है, मतलब बोलूँ तो ओवरऑल बीस रुपया में मिल जाता है pleco एक पीस, और थोड़ा छोटा हुआ तो पंद्रह दस में मिल जाता है। गाइस ये जो है बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग फिश है, आप लोग को भी पता है लॉन्ग लास्टिंग बोलना ठीक नहीं होगा, बहुत ही बहुत दिन तक जीता है। pleco बहुत लंबा होता है। हाँ, आपको एक अच्छा सा टैंक बनाना होगा क्योंकि pleco बहुत ही जल्द ग्रो कर जाते हैं, इसलिए आप लोग को एक बड़ा टैंक बनाना होगा। ये एल्गी खाने में भी काम आते हैं। हाँ, जब धीरे धीरे थोड़ा बड़ा हो जाता है तो अब भाई खाना में ही मतलब पेलेट्स फीडिंग लेता है या फिर मेरा वाला जो है लाइव फीडिंग लेता है, ऐसा आदत हो जाता है। पर pleco भी लॉन्ग लिविंग है और इन लोग का प्राइस भी बहुत ही लो है। टैंक मेट्स बोलूँ तो मैक्सिमम मॉन्स्टर फिश के साथ ही रहता है, मैक्सिमम नहीं सबके साथ ही रहता है, और थोड़ा बहुत हार्डी fishes के साथ रहता है, मतलब गोल्ड फिश वगैरह के साथ नहीं क्योंकि वो सबको तो मार ही देगा, पर थोड़ा बहुत हार्डी जो होता है उनके साथ रह लेता है। हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर टू में जो है वो है आईडी शार्क और iridescent shark और टाइगर शार्क, कुछ भी आप लोग बोले, ये है हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर टू में। देखिए बहुत कोई बोलता है, इवन मैं भी जब फर्स्ट aquarium लिया था मैं भी शार्क लिया था, तब मेरे को थर्टी रुपीज़ पेयर पड़ा था तब, और जो सेलर था वो मेरे को बेसिकली डरा दिया था कि भाई बहुत बड़ा हो जाता है, उसके बाद टैंक मेट्स को खा लेता है। वैसे डर गया था, पर वो बड़ा तो हुआ था पर किसी को कुछ करता नहीं। आप लोग अगर देखेंगे अच्छा से आईडी शार्क बड़ा होता है पर कुछ नहीं करता। हाँ, ऑलवेज रोम करता रहता है टैंक में पर किसी को कुछ नहीं करता है। और बेसिकली ये pellet as well as live feeding भी लेता है। मेरा तो करंटली जो आईडी शार्क था मर गया है कुछ कारण के लिए, पर मेरा वाला जो था लाइव फीडिंग लेता था, बहुत ही बड़ा भी होता। हाँ, इसके लिए भी आपको थोड़ा बहुत बड़ा टैंक चाहिए, अगर छोटा में रखेंगे तो इसका ज़्यादा ग्रोथ नहीं होगा। नॉर्मली अगर ये सब फिश खरीदेंगे ब्लैक वाला तो अभी थर्टी रुपीज़ पेयर में मिल जाता है कहीं कहीं पे, थोड़ा बहुत अगर हाई फाई लेवल पे जाएंगे तो फोर्टी रुपीज़ में मिल जाता है पेयर। और जो एल्बिनो है उसका दस रुपया ज़्यादा रहता है बेसिकली। और गाइस इसका टैंक मेट बोलूँ तो मतलब मैक्सिमम fishes के साथ ही रह जाता है, क्योंकि नॉन एग्रेसिव फिश है आईडी शार्क कुछ नहीं करता। आज तक मैं कभी नहीं देखा कि भाई किसी को अटैक किया आईडी शार्क, इसलिए बेसिकली रह जाता है। तो हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर थ्री में जो है बहुत ही खूबसूरत फिश मेरे पास भी था, पर मैं जब रेड टेल कैटफिश लाया उसके बाद उसे सेल कर दिया, जो कि है kissing gouramis. So guys kissing gouramis देखिए एक चीज़ आप दिमाग में घुसा के रखिए, इसे बेसिकली आप लोग एक नहीं रखिए, अगर हो सके तो एक पेयर रखिए, बहुत ही अच्छा होगा। kissing gourami बहुत ही देखने में खूबसूरत होता है और पेयर में रखिए, बहुत दिन तक जीता है ये फिश, और इसका प्राइस भी लगभग thirty to forty rupees pair ऐसे मिल जाता है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं होता। हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर फोर में जो है वो है walking catfish, albino walking catfish, जो भी बोले एल्बिनो ले तो एल्बिनो, नॉर्मली ले तो वॉकिंग कैटफिश बोल सकते हैं। ये भी बहुत ही बड़ा हो जाता है। हाँ, ये इसके लिए थोड़ा आ, टैंक बड़ा चाहिए क्योंकि बहुत ही बड़ा हो जाता है। इसका प्राइस लगभग अभी के ज़माने में एट्टी रुपीज़ पेयर तक मिल जाता है, एल्बिनो जो मिलता है। और देखने में भाई बहुत ही खूबसूरत होता है, पर लंबा बहुत होता है। अगर बोलो फीडिंग तो लाइफ फीडिंग लेता है, और टैंक मेट्स बोलूँ तो बेसिकली मॉन्स्टर के साथ रह लेगा, थोड़ा बोरा जो हार्डी fishes है उनके साथ भी रह लेता है। हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर फाइव में जो है वो है शुभनकिन गोल्ड। गाइस subhankin गोल्ड आप सब मतलब मेरा जो सब्सक्राइबर दोस्त है ना उनमें से 90% लोग ही पाले होंगे। आप लोग को पता है subhankin गोल्ड मैक्सिमम लोग पालते हैं। जब भी गोल्ड पालते हैं उसके बाद हम लोग रेड कैप पालते हैं, उसके बाद ब्लैक मूर पालते हैं, उसके बाद subhankin पालते हैं। subhankin की गाइस अगर ठीक से रखा जाए, ठीक से रखा जाए तो बहुत दिन तक जीता है, लाइफ फीडिंग नहीं लेता है, नॉर्मली जो है पेलेट फीडिंग लेता है। हाँ, मैं ये देखा subhankin में कि ये जो है आ, अपना जो नॉर्मल गोल्ड फिश होता है ना उन लोग को अटैक करते हैं। मैं एक बार रखा था, मेरे को पर्सनली नहीं पता कि दूसरा लोग के साथ होता है कि नहीं, मेरा वाला जो subhankin था उसे अटैक करता था। तो बेसिकली ये सब के साथ रख सकते हैं, पर आप लोग को थोड़ा देख के रखना होगा कि अटैक कर रहा है कि नहीं। हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर सिक्स में जो है वो है कार्प। कौन सा कार्प? इंडियन कार्प। देखिए जापानीज कोई कार्प आप लोग लिस्ट में नहीं, मैं नहीं लाना चाहता क्योंकि उसका प्राइस बहुत ही हाई होता है, पर इंडियन कोई कार्प का जो छोटा वाला है ना उसका प्राइस लगभग thirty to forty rupees pair में मिल जाता है। और बड़ा लेंगे तो भाई दो सौ ढाई सौ रुपये वो कुछ कर नहीं सकता। छोटा सा आप लोग अगर पालेंगे तो तीस चालीस रुपया पेयर में मिल जाते हैं। फीडिंग लेता है ऑप्टिमम, और टैंक आपको थोड़ा बड़ा रखना होगा, नहीं तो ये ओवरग्रो कर जाएगा। टैंक मेट्स बोलूँ तो आ, थोड़ा बहुत मीडियम साइज fishes के साथ रखना। देखिए छोटा जब रहता है, मैं खुद मॉलिस के साथ रखा, मैं खुद गप्पीस के साथ रखा, पर थोड़ा बहुत बड़ा होगा तो खा लेगा, इनका मुंह बड़ा होता है, इसलिए थोड़ा बहुत मिडिल साइज fishes के साथ रख सकते हैं। हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर सेवन में जो है वो है पाकू। गाइस बहुत कोई पाकू को सेल करता है पिराना बोल के, मेरे को पता है, पर गाइस ये ओरिजिनली जो पाकू होता है, देखिए पाकू तीन टाइप्स का होता है बेसिकली। एक होता है ब्लैक, एक होता है जो व्हाइट वाला होता है, और एक होता है रूपचंद जिसको हम लोग बोलते हैं रेड बेली पाकू जिसको बोलते हैं। ये तीन टाइप का बेसिकली होता है।
और इसमें से सबसे लो प्राइस जो आज मैं लिस्ट में लाया वो है रेड बेली, जिसे हम लोग रूपचंद भी बोलते हैं। इस, ये जो है थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत तो नहीं, बहुत ही बड़ा हो जाता है, पर इसका प्राइस क्या है पता है? लगभग 80 टू हंड्रेड रुपीज़ पेयर में मिल जाता है। अगर थोड़ा बहुत होलसेल में लेंगे तो थोड़ा और कम में भी मिल जाएगा, छोटा साइज, बड़ा नहीं। पर इन लोग का दोष क्या है, ये जो है आप लोग का aquarium में अगर फिल्टर का तार है या फिर जो लाइट का तार है वो लोग को काट देगा, मतलब बेसिकली जो है टैंक में पूरा शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, जो मेरे साथ हुआ था। इसलिए थोड़ा देख के रखना होगा, अगर ये फिश रख रहा थोड़ा बहुत बड़ा टैंक भी लगेगा। हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर एट में जो है वो है tinfoil barb. Tin foil barb भी थोड़ा बहुत बड़ा होता है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं हो जाता है। आप लोग basically two point five feet to three feet tank में रख सकते हैं। और गाइस इसका प्राइस भी लगभग hundred to hundred twenty rupees pair अभी का ज़माने में जा रहा है। इसका टैंक मेट्स बोलूँ तो आ, लोच बोच के साथ रह लेता है थोड़ा बहुत, पाकुस के साथ भी रह लिया था, मेरे पास था। मेरे पास इवन आइस ब्लू या फिर ब्लू एराटस ऐसा कुछ चिगलेट था बहुत साल पहले, उसके साथ भी tinfoil barb रह लिया था, कोई दिक्कत तो किया था नहीं। और आप लोग को अगर tinfoil barb के बारे में, मतलब tinfoil barb कौन से टैंक मेट्स के साथ रहता है, अगर आप लोग को पता है कमेंट में बोल सकते हैं, क्योंकि भाई मेरे को tinfoil के बारे में उतना आइडिया नहीं है, एक बारी में पाला था इसलिए मेरे को बेसिकली बोल सकते हैं। हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर नाइन में जो है मेरा एक बहुत ही फेवरेट फिश बोल सकते हैं, वो है oscar fish. oscar fish भाई बहुत बड़ा तो नहीं बोलूँगा, मीडियम साइज का जाता है, लाइव फीडिंग लेता है as well as pellet feeding लेता है, पर मेरा वाला जो है पहले से लाइव लेता है, क्योंकि मैं जब आरटीसी को खाना देता था वो बेसिकली उसमें आधा डल गया, इसलिए लाइव फीडिंग लेता है। टैंक मेट्स बोलूँ तो बेसिकली आप लोग मॉन्स्टर्स के साथ रखिए, बहुत ही अच्छा होगा, छोटा के साथ रखेंगे बहुत ही अच्छा, बहुत दिन तक रहेगा, पर बेसिकली वो जब बड़ा होगा दूसरा को खा लेगा। चिकलेट ग्रुप का fishes है और देखने में भी सुंदर होता है। लोकल वाला थोड़ा मतलब ख़राब लग सकता है आप लोग को, मेरे को पसंद आता है, पर जो इम्पोर्टेड वाला होता है बहुत ही सुंदर देखने में होता है। तो इसका प्राइस भी लगभग लोकल जो होता है twenty to thirty rupees pair में ऐसा चला जाता है, और अगर इंपोर्टेड वाले लेंगे जो मैंगोस वगैरह होता है वो लगभग one twenty rupees piece, one thirty, one forty ऐसे में मिल जाता है छोटा साइज। हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में नंबर टेन में जो है थोड़ा कॉस्टली है, उसका प्राइस पहले बोल देते हैं, उसका प्राइस लगभग two fifty to three hundred है, थोड़ा कॉस्टली है, ज़्यादा भी नहीं। वो है flower horn. आप लोग बोलेंगे भाई flower horn इतना कम में कौन सा आएगा, आ सकता है कौन सा पता है, K M L. K M L flower horn का फ्राई एकदम बोल सकते हैं, इतना कम में आ सकते हैं। बेसिकली उन लोग को बड़ा कर सकते हैं आप लोग और बहुत ही कम प्राइस में मिल जाएगा, टू फिफ्टी थ्री हंड्रेड, कहीं पे थोड़ा और भी कम में मिल सकता है, आप लोग को थोड़ा देखना होगा। और गाइस ये जो flower horn है ये बहुत दिन तक जीता है अगर ठीक से रखा जाए, हीटर लगा के, उसके बाद ग्रूमिंग वगैरह करवा के, वाटर पैरामीटर ठीक करके ठीक करके रख के, ये लोग बहुत दिन तक जीते हैं। और ये जो है बहुत अच्छा एक पेट बोल सकते हैं, डॉग्स लोग के जैसा, अगर उंगली दिखाएंगे तो पीछे पीछे घूरता है, घूमता है। तो गाइस ये लोग बेसिकली बहुत अच्छा होता है। flower horn मेरे पास भी था, पर मेरा हीटर ब्लास्ट के कारण मर गया था, आप लोगों को भी पता है। सो गाइस इसे भी रख सकते हैं, flower horn बहुत अच्छा लगता है, मैं भी लाऊंगा इन फ्यूचर, पर अभी नहीं, क्योंकि मेरे एक बार लाने का इच्छा कौन सा पता है, काम्फा।
कामफाई एफ़ वन तो नहीं मिलेगा एफ़ टू मिल सकता है तो मेरे को लाने का इच्छा है तो देखा जाए क्या होता है इन फ्यूचर। सो गाइस ये था आज, आज हम लोग का टॉप टेन लिस्ट। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो आज का ये वीडियो को लाइक करना, लाइक के बिना कहीं मत जाना, और चैनल पर भी नहीं होता है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करना ऐसा और वीडियोस इन फ्यूचर रेगुलरली देखने के लिए। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए good bye and thank you for watching this video.